Here is a question. Beryllium plus 3 and a proton are accelerated by the same potential. Their d'Brogly wavelengths have the ratio. यहाँ पर assume करना है कि जो mass of the proton है, वो mass of neutron के equal होता है. Okay, तो आपको d'Brogly wavelength ratio कालकुलर करना है for the b'Brogly wavelength रायन और proton के लिए. तो सबसे पहली बात कि d'Brogly wavelength का formula क्या होता है? तो यह होता है, देखो, lambda is equal to h upon under root 2m into eV. Okay, जहाँ पर h, Planck constant है, m, mass of the particle, e, charge of, electron का charge है, v क्या है, voltage है. ठीक है, इस voltage है, यहाँ पर क्या क्या है, इन दोनों को, beryllium plus 3 और proton को accelerate किया है. तो यह तो हो गया wavelength d'Brogly का relation. Now, अगर मैं इसे, beryllium plus 3 के लिए लगाता हूँ, तो बचाओ, beryllium plus 3 के लिए क्या हो जाएगा ये, h upon, under root, 2 into, mass of the beryllium plus 3, बताओ, beryllium का मास कितना होगा, 9 times of the mass of proton होगा, obviously बहात है, beryllium में कितना होता है, 9, total my neutron plus proton मिलके कितना है, 9 particles होता है, ठीक है, तो 9 times of mass of proton, ओके, now, अब क्या है, charge, अब तो electron का charge कितना है यहाप पर, beryllium में दो प्लस 3 h आये ना रहा है, तो 3 electron के बराब इसका charge है, तो 3 e into v voltage, okay, now, अब यहीचीज प्रोटों के लिए अप्लाए करो, तो lambda p, बताओ, क्या हो जाएगा, h upon, under root, 2 into mass, बताओ, मास अब प्रोटों कितना होगा, ओवसलिबाद आप मास अब प्रोटों की को लियो था, ठीक है, e, proton भी कितना है, एकी charge होता ना, तो इसे e into voltage v, now, आप इंदोन का रैशो ग्लिट करना है, तो अब्वसलिबाद इंदोनों क्या अगर आप, डिवाइट कर तो जैसी डिवाइट करो गेता चेक करो क्या कैंसल अट हो रहा है एच से तो एच कैंसल अट हो गया नव यह पूर अपर चला जाएगा तो देखो यह आ गया अन्डरूट तू इन्टू मास अपड़ प्रोटोन इन्टू इवी अपट अन्डरूट तू कैंसल ओट के मास अफड़ प्रोटोन से मास अफड़ प्रोटोन कैंसल आट इंटू इस ए इन्टू इस ए रीज़ आएट दू बेक एंसल आट बचा क्या वन अपन रूट वन यूगा अपन नाइन इन्टू तू थी तनरूट कितना गा 27 इसे चेक लोगे कितना एगा और आंसर प्लियर है चलिए कौन साप्शन से ये दोगी के ऑप्शन में डी इसे करेक्ट ऑप्शन